आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वह है ghiya dal. और ghiya dal आप सभी को पता है कि कितनी ज़्यादा हेल्दी होती है और टेस्टी भी होती है। और ghiya dal जैसे आप चावल के साथ, राइस के साथ या चपाती रोटी के साथ किसी के भी साथ खा सकते हो। और जो मैंने ghiya dal बनाई है वो बहुत ही टेस्टी है, साथ ही साथ तड़के वाली बनाई है, बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। तो पूरा वीडियो देखिएगा गाइस, जब भी आपको समझ में आएगा कि किस तरह से बनाए कि ज़्यादा टेस्टी हमारी ghiya dal बने।
Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का मोस्ट welcome है। तो आज फिर एक न्यू वीडियो आपके साथ शेयर करने वाले। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, मेरे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब ताकि मैं जो भी वीडियो लेके आऊँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। और हाँ, यदि आपको कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर देती हूँ। तो देखिए मेरा वीडियो।
तो देखिए गाइस, यह है har har ki daal. Har har ki daal मैंने करीबन एक कटोरी के लगभग ली है। आप चाहो तो चने की दाल भी ले सकते हो, लेकिन मैं आज har har ki daal और घिया से एक बहुत अच्छी सी दाल बनाने वाली हूँ। तो आप सभी को पता है कि ghiya dal कितनी अच्छी भी लगती है और हमारे शरीर के लिए भी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है। तो आप दाल के बनाने जा रहे हो उससे पहले अच्छे से दाल को साफ़ कर लीजिए, क्योंकि कंकड़ पत्थर बहुत ज़्यादा आते हैं। और फिर इसको एक से दो बार मैं अच्छे से धो लूँगी, क्योंकि इसमें धूल मिट्टी भी बहुत ज़्यादा आती है। फिर इसको भिगोने के लिए करीबन 10 से 15 मिनट के लिए मैं रख दूँगी। आप यदि चने की दाल ले रहे हो तो करीबन आधे घंटे के लिए तो भिगो के रखना ही पड़ेगा, जब भी आपकी दाल अच्छी बनेगी। तो गैस ये मैंने भिगोने के लिए छोड़ी थी और उसका पानी निकाल दिया है। उसके बाद में मैंने क्या किया है, ये कुकर ले लिया है और कुकर में मैं रख डाल दे रही हूँ इस दाल को। तो इस दाल को डाल देना है और फिर इसमें डाल देंगे हम घिया। तो घिया मैंने करीबन आधी कट कर ली है और उसको भी मैंने डाल दिया है, बारीक बारीक चॉप की है घिया को। तो ghiya dal बनाने वाले हैं। तो अब इसमें हम क्या कर रहे हैं, इसमें मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है करीबन आधा चम्मच, नमक डाल देना है करीबन एक चम्मच, और फिर हमने इसमें बटर डाला है जो देसी घर में बनाते हैं बटर घी, वो हमने डाला है। और इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है करीबन दो गिलास के लगभग मैंने इसमें पानी डाल दिया है। तो पानी अपने अकॉर्डिंग रखिएगा, आपको दाल कितनी थिक चाहिए या पतली चाहिए उसके अकॉर्डिंग रख सकते हो। तो मैंने ना तो ज़्यादा थिक रखनी है ना ही ज़्यादा पतली रखनी है। अब मैं सीटी देने के लिए छोड़ दूँगी, करीबन तीन सीटी आ जाए। जितने हम क्या करते हैं, इधर मैंने एक कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई में मैंने डाल दिया है बटर। तो ये घर का बटर है वो मैंने लिया है और इसमें थोड़ा सा मैंने मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल डाल दिया है। तो दोनों मिला के मैं बना रही हूँ। आप चाहो तो देसी देसी घी में भी बना सकते हो सीधा, और आप चाहो तो देसी सरसों का तेल होता है उसमें भी सीधा बना सकते हो। तो गाइस इनको अच्छे से गर्म कर लिया तेल को। उसके बाद में मैंने क्या किया है, इसमें जीरा डाल दिया है।
जीरा करीबन एक चम्मच के लगभग डाला है और फिर मैंने एक पिंच हींग डाल दी है। तो हींग डालने से दाल में बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है और पचावट के लिए भी हमारे लिए अच्छा रहता है। तो एक पिंच हींग डाला है। फिर हमने क्या किया है, इसमें मैंने डाल दिया है लहसुन बारीक चॉप करके और तीन चार हरी मिर्च इसमें मैंने डाल दी है। तो लहसुन और हरी मिर्च हम पहले ही डाल देना है, उससे क्या होता है कि दाल में और अच्छा टेस्ट आता है, क्योंकि लहसुन हम पहले डाल देंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। यदि आप अनियन यानी प्याज को पहले डालोगे तो उससे अलग टेस्ट आएगा। तो पहले मैंने लहसुन डाला, फिर बाद में मैंने अनियन डाला, एक बारीक चॉप करके डाला है, एक प्याज मैंने बारीक चॉप करके इसमें डाला है। अब ये थोड़े से फ्राई हो रहे हैं, उससे हम क्या डाल देंगे इसमें लाल मिर्ची पाउडर। तो लाल मिर्ची पाउडर जो सादा वाला है वो मैंने एक चम्मच के लगभग डाला है और मैंने दाल बॉईल करने के लिए रखा हुआ है, उसमें मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है क्योंकि वो तीखा नहीं होता है, कलर के लिए मैंने डाला था। और अब मैं क्या कर रही हूँ, इसमें मैंने टमाटर डाल दिया है बारीक चॉप करके, करीबन दो टमाटर लिए थे तो वो खट्टे वाले लिए हैं ताकि हमारी दाल ज़्यादा टेस्टी बने, तो मैंने दो टमाटर इसमें डाल दिए हैं। अब मैं क्या कर रही हूँ, इसमें मैं डाल दूँगी नमक। नमक अपने स्वाद के अकॉर्डिंग देख के डालिएगा क्योंकि नमक मैंने पहले भी ऑलरेडी मैंने दाल में डाला है और अभी मैं थोड़ा सा नमक डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है, एक चौथाई चम्मच से भी कम डाला है ताकि जो हमने टमाटर डाले हैं वो आराम से गल जाए। गलने के लिए मैंने डाला है और अच्छे से गल जाएंगे तो उससे क्या होता है कि दाल में अच्छे से घुल मिल जाएंगे, इसलिए हमने इसमें नमक डाला था। अब हमने इसमें दाल में सीटी तीन लगा दी थी और ये हमारी अच्छे से दाल बॉईल होके रेडी हो गई। तुरंत हमें इस तड़के में दाल को डाल देना है। तो इसमें हमने दाल को डाल दिया है। तो देख सकते हो गाइस, मैंने ज़्यादा इसमें पानी नहीं डाला था, ना ही ज़्यादा थिक बनेगी और ना ही ज़्यादा पतली रहेगी। तो यदि आपको और पतली दाल चाहिए तो थोड़ा ज़्यादा पानी डाल दीजिएगा गाइस। तो अब मैंने इसमें मिला दिया तड़के में अच्छे से। अब इसको हम क्या करेंगे, ढक के 10 से 15 मिनट के स्लो टू मीडियम गैस पे पका लेंगे। इस पर ढक्कन रख देंगे और 10 से 15 मिनट के लिए हम इसको और पका लेंगे, क्योंकि अच्छे से हमारी दाल पक जानी चाहिए, घुट जानी चाहिए। तो अच्छे से घुटती है दाल जब भी टेस्टी लगती है दाल। तो गाइस ये देख सकते हो गाइस, हमारी दाल बनके बिल्कुल रेडी हो गई है और ये देखिए किस तरह से थदकने लगी है हमारी दाल। तो ये बिल्कुल घुट चुकी है और ऐसे नहीं है कि दाल अलग लग रही है, पानी अलग लग रहा है और घिया अलग लग रही है, इस तरह से नहीं है, बिल्कुल घुट गई है, एक हो गई है दाल। तो वही दाल ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब मैंने क्या किया है, ये मैंने छोटी सी कढ़ाई ले ली है, उसमें मैंने दाल को निकाल दे रही हूँ, अलग से निकाल दे रही हूँ सर्विंग बाउल में, जैसे आपको दिखाने के लिए। और फिर इसमें हम धनिया पत्ती डालेंगे। आप चाहो तो पहले धनिया पत्ती डाल दीजिएगा। धनिया पत्ती डाल के और इसको बंद कर दीजिएगा। उससे क्या होगा कि धनिया का अच्छे से इसमें टेस्ट फ्लेवर चले जाएगा। तो मैंने ऊपर से दिखाने के लिए, सर्विंग करने के लिए इसमें मैंने डाला है धनिया पत्ती। और फिर बाद में मैंने मेन जो दाल बनाई थी उस कढ़ाई में भी हम डाल देंगे धनिया।
तो धनिया आप इसमें ज़रूर डालिएगा और हो सके तो यदि आपके पास कसूरी मेथी हो तो कसूरी मेथी को थोड़ा सा रोस्ट कर लीजिएगा। रोस्ट करके और फिर आप अपने हाथों से मसल के इसमें डाल दीजिएगा, उससे दाल में टेस्ट दुगना हो जाएगा, बहुत टेस्टी लगेगी। और आपके पास यदि कसूरी मेथी ना हो तो आप धनिया पत्ती ज़रूर डालिएगा। मैंने कसूरी मेथी नहीं डाली है, यदि आपके पास हो तो मैंने ऑप्शन बताया है, उससे बहुत ही अच्छी बनती है दाल। तो इधर मेरी ऐसे तो दाल बनके रेडी हो गई है, लेकिन मैं क्या करने वाली हूँ, एक तड़का और इसमें लगाने वाली हूँ। तो तड़का लगाने के लिए मैंने एक तड़का पैन लिया है और उसमें मैंने डाल दिया है बटर। बटर मैंने करीबन एक चम्मच के लगभग डाला है और इसको अच्छे से मेल्ट होने देंगे। तो जो हम तड़का बना रहे हैं उससे हमारी दाल का टेस्ट दुगना हो जाएगा, दुगनी टेस्टी लगने वाली है। तो ये देखिएगा थोड़ा सा और मैंने बटर डाल दिया था, मेरे को कम लग रहा था तो थोड़ा सा और मैंने इसमें डाल दिया है। अब तो इसको अच्छे से मेल्ट हो जाने देंगे और फिर हम क्या करेंगे, इसमें क्या-क्या चीज़ों का तड़का लगाना है वो आपको बता देते हैं। सबसे पहले तो मैं इसमें कड़ी पत्ता डालूंगी। कड़ी पत्ता से आप सभी को पता है बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो मैंने फ्रेश वाला कड़ी पत्ता लिया है, वो बारीक बारीक कट कर लिया था और इसमें मैंने डाल दिया है। तो कड़ी पत्ता इसमें डाला है और अब इसमें हम क्या करेंगे, लाल मिर्ची पाउडर भी डालेंगे, थोड़ा सा हल्का सा हींग डालेंगे। हींग एक पिंच डाला क्योंकि मैंने अभी तड़का लगाया उसमें भी हींग डाला था और थोड़ा सा हींग और डाल दिया है। अब इसमें मैंने लाल मिर्ची डाल दूंगी, साबुत लाल मिर्ची आती है वो लाल मिर्ची डाल देंगे तो उससे भी फ्लेवर जो तड़के में है बहुत ही अच्छा आता है। और अब हम इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे, हल्का सा डालेंगे। वो कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं, वो सादा वाला नहीं डाल रहे हैं क्योंकि कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर है कलर छोड़ती है, तीखा नहीं होती है बिल्कुल भी, इसलिए इसमें लाल मिर्ची पाउडर हमने यूज़ लिया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और फिर बाद में तुरंत इसमें हम डाल देंगे तड़का। तो थोड़ा-थोड़ा मैं इस चम्मच से डाल दे रही हूँ। तो ये तड़का बनके बिल्कुल रेडी हो गया। इसे दिखने में भी लुकिंग बहुत ही अच्छी आती है और खाने में तो टेस्टी लगता ही है क्योंकि हम घी का तड़का बनाए, बटर का तड़का बनाए हैं तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो दूसरी कढ़ाई में भी हम ये तड़के को डाल देंगे और ये हमारी दाल बनके बिल्कुल रेडी हो गई है। यदि आपको दाल बनाने का तरीका अच्छा लगा हो थोड़ा भी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आप वीडियो को लाइक करना भूल जाते हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करो क्योंकि मेरे को वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, इसलिए मैं आपसे बोल रही हूँ यदि आप मेरे वीडियो को लाइक करोगे तो हम उससे थोड़ा मोटिवेट होते हैं, मोटिवेट होके फिर आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियो लाने की कोशिश करेंगे। और हाँ, यदि आपको कोई कन्फ्यूजन हो, यदि आप कुछ पूछना हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर देती हूँ। तो देखिए गाइस, ये हमारी दाल बनके बिल्कुल रेडी हो गई है, बहुत ही टेस्टी सी दाल बनी है। और इस दाल को आप जैसे चावल के साथ या चपाती के साथ कभी भी बना सकते हो, सुबह शाम बन के ये झटपट से रेडी हो जाती है और सभी की ज़्यादातर फेवरेट होती है और फेवरेट होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होती है। तो हमारी रेसिपी आपको ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को करिएगा सब्सक्राइब। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी में। Bye and take care.